Hello friends, Ashu home kitchen dot com में आपका बहुत बहुत स्वागत है। बरसात का मौसम चल रहा है तो ऐसे में पहाड़ी क्षेत्र में रहते हुए पहाड़ी सब्जी बरसातों वाली ना बनाई जाए, ऐसे कैसे हो सकता है। आज मैं आपके संग शेयर करने जा रही हूँ बरसात में सबसे ज्यादा पॉपुलर हमारे पहाड़ की ये एक खास सब्जी जिसका नाम लिंगुड़ है। बरसातों में आपको ये सब्जी आमतौर पर देखने को मिल जाएगी। ये लिंगुड़ की सब्जी अपने आप ही उगती है, इसको किसी भी तरीके से उगाया नहीं जाता है, इसकी खेती नहीं की जाती है, ये प्राकृतिक रूप से अपने आप ही उगती है। इसके बहुत सारे फायदे इसी वजह से हैं क्योंकि ये पूर्णतः ऑर्गेनिक सब्जी है। जब बरसात होती है पहाड़ी इलाकों में तो पहाड़ों पे एक तरीके से इसका जो उत्पन्न है वो काफी मात्रा में हो जाता है और स्थानीय लोग जो भी पहाड़ में होते हैं वो इस सब्जी को बरसात के समय में सब्जियों के अभाव में होने की वजह से काफी ज्यादा करते हैं और ये बहुत ही ज्यादा फायदेमंद सब्जी भी है। इसको बनाना भी बहुत ज्यादा आसान है और ये एक हरी सब्जी है। देखिए किस तरीके से आपको ये दिख रही है, बहुत ही टेस्टी सब्जी है ये। तो मैं आज आपके संग इसकी रेसिपी इसलिए शेयर कर रही हूँ क्योंकि ये पहाड़ों में मिलती है। इस वक्त मैं भी उत्तराखंड में ही हूँ तो इस सब्जी की रेसिपी आपके संग शेयर ना करूँ तो ऐसा हो नहीं सकता। तो इसको बनाने की जो विधि है बहुत ही सिंपल है। नॉर्मल हम अपने घर में जिस तरीके से सारी सब्जियां बनाते हैं इसको भी उसी तरीके से बनाया जाता है। बस इसमें कुछ चीज है जिसके लिए थोड़ा सा आपको मेहनत करनी होती है। जैसे कि हमारी जो लिंगुड़ है ये थोड़ी सी गंदी होती है क्योंकि ये अपने आप उगती है तो इसमें थोड़ी सी गंदगी जमी होती है, तो इसको बहुत ही अच्छी तरीके से धोना होता है। तो आपको इसको सिंपल क्या करना है, पानी की धार के नीचे रख देना है। जैसे आपने पानी खोला और इस सब्जी को नीचे रख दिया, ये अपने आप ही इसके अंदर लगी गंदगी हट जाएगी और ये बहुत ही आसान है साफ करने में भी। इसमें ना कुछ हल्के हल्के तरीके से ना रेशे पाए जाते हैं। देखिए इस तरीके से नाइन तरीके से लगती है और इसके जो रेशे हैं ना देखिए इसके आउटर साइड में होते हैं, बहुत ही छोटे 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 होते हैं, तो इसको निकालना भी आसान होता है। थोड़ी सी देखिए ये ऊपर साइड वाला पार्ट हम यूज नहीं करते हैं क्योंकि इसमें कभी कभी ना कीड़े पाए जाते हैं, तो कीड़े ना आ जाए कहीं खाने में, इसीलिए इसको हम अवॉइड करते हैं। और ये देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ, ये रेशा जो मैं बता रही हूँ ये छोटे छोटे रेशे होते हैं, इसको भी आपको निकालना होता है। तो पानी की धार में जब आप इसे रखेंगे तो ये अपने आप ही साफ हो जाता है और ना हो तो आप आप इसे नैपकिन से या किचन टॉवल से या कुछ इस तरीके से हाथ में रब करके भी इसको झड़ा सकते हैं। बहुत लाइट होते हैं, इतना हार्ड नहीं होते हैं कि इनको निकालना मुश्किल है, लेकिन इसके बिना अगर आप प्रोसेस करेंगे तो सब्जी आपको बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगेगी। तो इस सब्जी को हम रख लेते हैं, तो इससे फायदे भी हम जानेंगे इसके आगे। और तब तक मैं इसको आपको काट के दिखाती हूँ कि इस सब्जी को किस तरीके से काटते हैं। तो काटने के लिए यहाँ पर मैंने चॉपिंग बोर्ड ले लिया है और कुछ मैंने ले लिए है लिंगुड़, और लिंगुड़ का मैंने नीचे का पार्ट और ये इसके ऊपर का पार्ट को सब पार्ट कर लिया है।
और जो ये इसके ग्राउंड शेप वाले हैं ना, इसमें से कुछ भाग आप हटा दीजिए क्योंकि इसमें कीड़े पाए जाते हैं, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया। अब बस आप इसको रफली काट लीजिए, बस इस तरीके से, जैसे हम भिंडी वगैरह काटते हैं ना, उस तरीके से आप इसको काट लीजिए। और इसके फायदे मैं आपको बता दूं कि लिंगुड़ा में विटामिन, आयरन और कैल्शियम बहुत मात्रा में होता है, जिसकी वजह से ये काफी गुणकारी होती है। हार्ट पेशेंट, आर्थराइटिस पेशेंट, साथ ही डायबिटिक और ब्लड प्रेशर के मरीजों के लिए ये सब्जी तो बहुत ही ज्यादा फायदेमंद है। यदि आपकी आंखों की रोशनी में कमी है तो आप इसको लगातार खाएंगे तो भी आपको उसमें बहुत फायदा होगा। अब सारी सब्जी काट के मैंने एक प्रेशर कुकर में रख दी है। तो प्रेशर कुकर करने के लिए मैं इसमें एक चौथाई कप पानी डाल दे रही हूँ और इसको प्रेशर कुकर लगा ले रही हूँ एक सीटी। तो हमें एक सीटी लगानी है हमारे प्रेशर कुकर में, और इससे ज्यादा आप ना लगाएं क्योंकि हमें ना सिर्फ लिंगुड़ को हल्का सा सॉफ्ट करना है, ना कि उसे बहुत ज्यादा गलाना है। तो एक सीटी के बाद हम इसे खोल के देखेंगे तो आप देखेंगे कि मैंने ज्यादा नहीं गलाया है क्योंकि एक सीटी में ही ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाती है। और इसका जो ये पानी है, इस पानी को आप बिल्कुल भी ना फेंकें, ये पानी हम हमारी सब्जी में यूज करेंगे और इसके सारे के सारे पोषक तत्व पानी में आ गए होंगे, तो हम पानी को तो वैसे भी नहीं फेंक सकते हैं। तो चलिए शुरू करें हम सब्जी बनाना। तो यहाँ पे मैंने एक नॉन स्टिक कढ़ाई ले ली है। आप ये दाग देख के ना डरें, ये दाग एक्चुअली पानी के लग गए हैं क्योंकि मैंने पानी में धो के मैं यूज करती हूँ। तो अब मैंने इसमें डाल दिया है दो बड़े चम्मच सरसों का तेल। lingude की सब्जी को सरसों के तेल में बनाएंगे तो इसका स्वाद और भी उभर के आएगा। तो तेल जैसे ही गर्म हो जाए इसमें मैं डाल दूंगी वन टीस्पून साबुत धनिया के दाने और इसे अच्छे से हम फ्राई कर लेंगे। जब तक धनिया के दानों का कलर चेंज ना हो जाए और या जब तक एक अच्छी सी खुशबू ना आ जाए तब तक आप इसे चलाते रहें। फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे एक चम्मच साबुत जीरा। जीरा को हल्का सा फ्राई कर लिया है, तड़कने लग गया है जीरा। फिर हम इसमें डाल देंगे एक मीडियम साइज का प्याज। प्याज को ना हल्का सा रफली चॉप करना है, ज्यादा फाइन चॉप नहीं करना है। अब मैं इसको हल्के से स्टर कर लूंगी और इसको एक दो मिनट चलाने के बाद मैं इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच ginger garlic paste. Ginger garlic paste ना हो तो आप साबुत लहसुन और अदरक को भी ले सकते हैं फाइन चॉप करके। तो अब हम इसको फाइनली बिल्कुल गोल्डन ब्राउन होने तक पका लेंगे। फ्लेम हमें मीडियम रखनी है। और अब मैं इसमें ऐड करूंगी दो बड़े साइज के टमाटर, जिसको मैंने ग्रेट करके ले लिया है। आप चाहें तो काट के भी डाल सकते हैं या फिर आप इसे प्यूरे भी डाल सकते हैं। अब इसमें हम मसाले ऐड करेंगे। एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच garam masala powder, हाफ चम्मच डालेंगे हम लाल मिर्च पाउडर, नमक हम डालेंगे स्वाद अनुसार। यहाँ मैं वन टीस्पून डाल रही हूँ क्योंकि ये सूखी बनेगी सब्जी ना, इसीलिए मैं इसमें नमक कम डाल रही हूँ। अब थोड़ा सा पानी डाल के हम सब मसालों को अच्छे से भून लेंगे और मसाले पानी डलने की वजह से जलेंगे नहीं। फ्लेम मीडियम ही है अभी भी मेरी। अब इसे एक मिनट चलाने के बाद मैं दो मिनट के लिए ढक के पका लूंगी, जिससे हमारे मसाले और हमारे प्याज टमाटर भी अच्छे से पक जाएंगे। ये देखिए ऑयल अच्छे से अलग होने लग गया है। इसको थोड़ा सा स्टर करेंगे बढ़िया तरीके से। अब इसमें ऐड कर देंगे हम हमारे बॉईल करे हुए लिंगुड़ और इसको अच्छे से हम मिला देंगे। मसाले में अच्छी तरीके से हम कोट कर देंगे। बहुत सिंपल सब्जी है, इसमें आपको ज्यादा कुछ मेहनत भी नहीं करनी है। जैसे नॉर्मली आप घर में सब्जी बनाते हैं, डेली रूटीन की सब्जियां बनाते हैं, ये उसी तरीके से बनती है, लेकिन इसका स्वाद बहुत ज्यादा अच्छा आता है। तो मसाले में सब्जी को अच्छे से मिलाने के बाद इसमें मैं डाल रही हूँ ये एक चम्मच अमचूर पाउडर। अमचूर पाउडर से इसमें एक कसेलापन होता है हमारे लिंगुड़ में, वो बैलेंस हो जाएगा और अमचूर पाउडर हमारे लिंगुड़ को और भी ज्यादा गलने से बचाएगा, क्योंकि हमें इसकी बाइट लेनी है जो कि खाने में बहुत अच्छी लगती है। अमचूर पाउडर के साथ भी इसको अच्छे से मिलाने के बाद मैं इसे ढक के रखूंगी सात से आठ मिनट के लिए। अब फ्लेम को हम लो टू मीडियम करेंगे। सात से आठ मिनट हो गए हैं। चलिए हमारी सब्जी को चेक कर लेते हैं कि lingude की सब्जी कैसी बनी है। ये देखिए, वाओ कितनी टेस्टी दिख रही है ना। ये सचमुच खाने में बहुत ही अच्छी लगती है। बढ़िया तरीके से बनी है हमारी lingude की sabji. अगर आप ज्यादा गला देंगे लिंगुड़ को तो इस तरीके से नहीं बनेगी, बिल्कुल हलवा बन जाएगी। इसीलिए मैंने इसमें अमचूर का पाउडर डाला है। तो हमारी सब्जी बनके रेडी हो गई है। चलिए अब जल्दी से इसको सर्व कर लेते हैं। अब ये lingude की sabji बनके हो गई है तैयार। कितनी जल्दी और झटपट इस सब्जी को बनाया जा सकता है। ये स्वाद और गुणों से भरपूर सब्जी है। अब मैं इसके ऊपर डाल रही हूँ देसी घी। देसी घी ऑप्शनल है, लेकिन देसी घी से इसका स्वाद बढ़ जाता है। आप इसे लंच या डिनर पर ले सकते हैं सब्जी को। अगर आप इसे लंच में ले रहे हैं तो इसके साथ छाछ या फिर दही का होना जरूरी है, तो इसका स्वाद और भी ज्यादा उभर के आता है। तो इस lingude की sabji को आप बनाएं और अगर पसंद आए कमेंट्स कर दें। मैं आशीष शुक्ला मिलती हूँ आपसे एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।